नमस्कार आप देख रहे हैं पर्मार्थावाज खबर प्रियागराज मेजा से लाला लश्मी नरायन डिगरी कॉलिज सिर्शा मेजा प्रियागराज में 19 अपरेल से प्रारम उतरपतिस भारत स्काउट गैड प्रियागराज की ततोधान में पांच दिवसीय प्रसिक्षड कारिक्रम 23 अपरेल को संपन हुई कारिक्रम का सुभाराम करते हुए महाविध्याले के प्रचार डॉक्टर श्रीप्रसाद विशुकर्मा ने कहा कि भारत स्काउट गैड का प्रसिक्षड लेकर चात्र चात्राएं रशनात्मक कारियों में अपना सायोग दे सकते हैं इस अफसर पर मुख्यातिती डॉक्टर दिव्या दिवेदी विभागत धक्ष प्रफेसर राजेंद्र सिंग विश्विध्याले प्रियागराज ने कहा कि सौभागी की बात है इस महाविध्याले में भारत स्काउट गायर का प्रसिक्षर शुरू हो रहा है जिससे चात्र चात्राएं एक नई उर्जा के साथ कौशल भारतकार निर्माड कर सकेंगे इस कारिक्रम में शिविर संचालक प्यूस कुमार सिंग जिला ट्रेनिंग काउंसलर इसकाउट तथा संचालिका एवं संयो प्रदानाचार श्री राम प्रताप इंटर कॉलिज सिर्सा प्रियागराज तथा इस महाविध्याले के सभी सिक्षगड सिक्षडेतर करमचारी गण एवं छात्र शात्राएं उपस्तित होकर कारिक्रम को सफल बनाने में अपनी एहम भूमिका दी करेंगे वो सारे पॉइंट सर्फ इतना है कि बचो को जो ये पांच दिनों में शिक्षा दी गई है आक्टिविटीज के द्वारा या कॉम्पेटिशन के द्वारा या एक चुक कहते हैं कि अन ओफिशिल एजुकेशन की तरह से उसको एक इंफॉर्मल एजुकेशन की तरह से दिया जाता है जहां बच्चों को कुछ एक्टिविटीज के द्वारा आपको पॉपस्फुली कुछ कुछ शिक्षाय दी जाती है एक प्रकार की एजुकेशन दी जाती है जिसको हम कहते है कि कोड़ ओफ लाइफ कहते हैं कि आप जब जीवन जीने आगे निकलते हैं तो आपको किन किन चीजों की किस प्रकार के प्रशिक्षन की अवश्यक्ता होती है और इस प्रकार का प्रशिक्षन शायद हम उने क्लास्रूम में क्लास्रूम टीचिंग के द्वारा या पिर टेक्स्ट बुक की टीचिंग के द्वारा नहीं प्रदान कर सकते हैं तो इसलिए बहुत अवश्यक है कि बच्चे इस प्रकार के कैम्प में पार्ट लें और जो बच्चों ने पार्ट लिया है I would like to congratulate them और जिन्होंने नहीं लिया है मैं उनको भी प्रोचाहित करना चाहूंगी कि आगे इस प्रकार के कोई भी कैम्प होते हैं या प्रोग्राम्स होते हैं इस पाउट स्काउट्स गाइड्स या और भी प्रकार के एक्ट्रकुर्कुलर्स में उन्हें बच्चड के हिस्सा लेना चाहिए क्योंकि यह सिरफ आपकी क्लास्रों टीचें के लिए नहीं होता है यह आपकी ओवर्राल परसाइलटी डिवलाप्मेंट के लिए होता है तो आप लोगों के साथ में यहां पर इसका पाट बन सकूंगू मैं दोक्तर दिवया दिवेधी हुँ और असेट प्रोफेसर और हैड प्रोफेसर राजय इंदर सिंद एजयोबिया युनिवर्स्टी में डिफेंस और इक स्टाटिक स्टाइज के अंतरगत बीएट के बच्चों का एक कारिक्रम है था जो की दिनांकुनीश अपरेल से चालू हुआ था और ये स्काउट एंड गाइड की रूप में पांस दिवसी शीविड था जिसमें बच्चों ने इनका जो मोटो है यानि इनका जो धेवाक्य है वो यह है बी प्रिपेर्ड सदेव तयार रहिए तो बच्चों को जैसा भी हमारे मुख्यतित महो ये समाशेवा के लिए हो या किसी अन्य प्रकार की जो है मदद करना हो प्रक्रित से प्रेम करना हो या प्रक्रित का संरक्षन करना हो इसके लिए उनको सदेव मांसिक रूप से और तयार करना उनके ज्यान में वड़ोतरी करना और उनकी मनोवरित्ति में उनकी सोच में पर के रूप में उनको विक्षित करना ये हमारी स्काउट एंड गाइड का एक प्रमुक लक्ष है और पिछले पांच दिन से ये कारक्रम चल रहा था आज इसका भव्य समापन हुआ और इसमें विशिस्ट मुख्यतित की रूप में प्रफसर आजयन सिंह रज्यु भहिया विश साथ में विशिस्टातित की रूप में डाक्टर शिव प्रकास पाठक जी है आप पलोष के इंटर कालेज के प्रधानाचारी जी है और स्काउट एंड गाइड के प्रशिशक भी है हमारे साथ में जो इन पांच दिनों में प्रशिशक के रूप में उपस्तित रहे जी है, डाक्टर सिधार्थ तीवारी जी है और वरिष्ठ हमारे प्राध्यापक डाक्टर पीसी मिस्तरा जी है और वीट संकाय के साथ साथ पूरा महाविद्याले के सभी लोगों ने इस कार्कम में बहुत ही सहयोग किया, मन से सहयोग किया और बच्चों ने बहुत अच्छे प्रकार से चीजों को शीखा जाना और अपने जीवन में उसे सिच्छन के अतरित जोगतिवितियां होती हैं उसको शीखने का प्रयाश किया और उनको ये उद्धिश उनको ये बताया गया हमारे प्रशिच्छकों के द्वारा अतितियों क प्रिवार का विकास किस प्रकार से करना है और राष्टी एकता और अखंडता किस प्रकार से कायम रहे इस पे हम लोग एक युवा की जो भूमिका होती है स्काउट एन गाइड की रूप में वो बच्चों अच्छी प्रकार से समझा और उस प्रियास करेंगे ऐसा उन्होंने प्रेनडा लिए यूपी स्टेट प्रभारी धनंजय प्रजापती के साथ यूपी स्टेट संबादात आखले स्यादब की रिपोर्ट